नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। जिस समय देश में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इसे लेकर अलग-अलग ढंग से सेलिब्रेशन हो रहे हैं, रंगीन तस्वीरें हमारे आप तक पहुंच रही हैं। उस समय सबसे बड़ी तस्वीर इस समय आपको दिखाई दे रही है। यह तस्वीर है आठ साल के बच्चे की। आठ साल का Dalit बच्चा दो साल के भाई की लाश को लेकर घंटों बैठा रहा, क्योंकि उस समय उसका मजबूर पिता कोशिश कर रहा था लाश को घर ले जाने के लिए, इंतजाम करने के लिए।
बस मैं मोड़ा ने मट्टी काली का काला पतना ने कपड़ी में साफ करो, मैं रोटी बना, एक बच्ची और जाती बड़ी है। सर जी
अ, बच्चे ने मट्टी खा ली थी, क्या खा लिया था?
इसने सर जी मेरे को पता नहीं, मैं घर पे रहता नहीं हूँ, रहता हूँ सो जाता हूँ घर।
कैस क्या हुआ था इसको, तबीयत कैसे खराब हुई इसकी?
भगवान जाने सर जी, मैं कैसे मानूं।
फिर आप अस्पताल लेके आए, क्या डॉक्टरों ने क्या कह दिया?
नहीं नहीं, एक मेरे यहाँ के एक डॉक्टर है मटिया, उसको सब लोग ऐसे बोलते हैं कि बहुत बढ़िया है। तो उसने बोला था मेरे यहाँ, यहाँ पर रख दो टुंडी पे, वो क्या बोलते हैं वो हींग है, हींग और इनू, और इनू हींग, तो इनू मैंने पिला दिया था और हींग मैंने रख दिया था। उसके बाद में सर जी कल सुबह से उसने टोल नहीं किया था ना पैसा, पूरा रात पापा पापा पापा।
तो जितने भी प्रचार तंत्र देश भर में विकास की गाथा को कहते थकते नहीं हैं, वह यह नहीं बता पा रहे कि Madhya pradesh के मुरैना की ये जो तस्वीर है, दरअसल भारत में इस समय दलितों, आदिवासियों, वंचितों की जो स्थिति है उसकी यह हालत है। जिस तरह से यह तस्वीर सामने आई और उसके बाद हमने देखा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan जो लगातार अलग-अलग ढंग से प्रचार प्रसार करते हैं, बुलडोजर मामा की तस्वीर को बढ़ाते और घटाते हैं, वे एक शब्द नहीं बोल पाते जब पत्रकार उन तक पहुंचते हैं और कोशिश करते हैं रिएक्शन जानने की। इस खबर को देखना दिखाना जरूरी इसलिए भी है क्योंकि मामला सिर्फ Madhya pradesh का नहीं है, दरअसल यह तस्वीर हमारे भारत की है, उसी भारत की जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई संसद में जो प्रतीक है, राष्ट्रीय प्रतीक, उसके इनॉग्रेशन की तस्वीरें हम तक आप तक पहुंचा रहे हैं।
धियो यो नः प्रचोदयात् नमः शिवाभ्यां शुभतिथौ शोभने मुहूर्ते ब्रह्मणा द्वितीये प्रारार्धे श्वेतवाराह।
आप देखिए कि ये जो तस्वीर है और यह बच्चे की तस्वीर, ये जो कॉन्ट्रास्ट पैदा कर रही है, दरअसल असल भारत इसी बीच में फंसा हुआ है।
दोस्तों, एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके नेतृत्व में चल रही सरकार पहली बार एक आदिवासी महिला को राष्ट्रपति पद पर बैठाने के लिए पूरी कवायद कर रही हैं और उसी समय, ठीक उसी समय संसद से जन जंगल जमीन पर कॉरपोरेट लूट को और बढ़ाने के लिए बहुत ही खामोशी ढंग से कानून में तब्दीली कर दी जाती है। और आप देखिए कि यह उस समय हो रहा है जब देश के अलग-अलग हिस्सों से जो खबरें आ रही हैं वह बता रही हैं कि पर्यावरण पे जो खतरा है वह कितना बड़ा जानलेवा खतरा है। चाहे जो अमरनाथ यात्रा के लिए गए हुए यात्री हैं उन्हें जिस तरह से जान को और जोखिम झेलना पड़ रहा है वह वाकया हमारे सामने है, क्योंकि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि यह सरकार यह दावा कर रही है कि पहली बार 8 लाख से अधिक यात्रियों को अमरनाथ यात्रा के लिए झंडी दी गई है और वहां पर जो हादसा हुआ है यह ठीक उसी जगह हुआ है जहां पिछले साल इसी तरह का फ्लैश फ्लड आया था, यानी बड़े पैमाने पर अनदेखी जान से की गई। उत्तराखंड के chamoli इलाके में लगातार दुर्घटनाएं हो रही हैं, बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान हो रहा है और इसका सीधा कनेक्शन चार धाम परियोजना जो बड़ी सड़कें बना रहे हैं उससे है। मणिपुर में हमने देखा कि जिस तरह से जो लैंडस्लाइड आई, जिस तरह से लोग मारे गए, ये सारा का सारा जो कनेक्शन है वह बता रहा है कि भारत सरकार पर्यावरण को लेकर जिस तरह का जोखिम ले रही है, जिस तरह से जो लूट है, कॉरपोरेट लूट, उसको बढ़ावा दे रही है, वह आपके, हमारे सबके जिंदगी को जोखिम में डालने वाला है। एक तरफ ये खबरें हैं जो बता रही हैं कि विकास कहाँ पहुंचा है, लूट कहाँ है, लेकिन बहुत दिलचस्प बात यह है कि ये खबरें जो हम तक, आप तक पहुंचती हैं, जो सोशल मीडिया इसमें मदद करता है, इसके प्रचार प्रसार में, उसे किस तरह से कंट्रोल मोदी सरकार करना चाहती है, इसका यह आंकड़ा चौंका देने वाला है। 2014 से लेकर 2020 के बीच सरकार ने और अदालतों ने ट्विटर पे कंटेंट हटाने, कंटेंट ब्लॉकिंग के मामलों में जो इजाफा किया है, जिस तरह से उस पर दबाव बनाया है, वह आंकड़ा अपने आप में हैरान करने वाला है। इसमें जो इजाफा हुआ है वो अड़तालीस हजार फीसदी, फोर्टी एट थाउजेंड परसेंट का इंक्रीज है। यानी अब आप सोचिए कि ट्विटर के जरिए जो खबरें आ रही हैं, जो प्रचार प्रसार हो रहा है, उस पर 2020 तक, मैं 2022 की बात नहीं कर रही क्योंकि 2022 में तो ट्विटर बाकायदा अदालत का दरवाजा खटखटाता है कि सरकार हम पर दबाव बना रही है कंटेंट हटाने के लिए, अकाउंट्स को ब्लॉक करने के लिए। जब इतना तगड़ा दबाव हो तब हम सोच सकते हैं कि सच कहने वाले लोगों पर किस तरह से यह सरकार गाज गिरा रही है। और इसमें जो ऑल्ट न्यूज़ के Mohammad zubair हैं, उनका मामला लगातार जिस तरह से बढ़ाया जा रहा है, जिस तरह से तीन शहरों में चार बोगस मामले दर्ज किए गए हैं, यह सारी एक के बाद एक कड़ियां हैं जिन्हें जोड़कर देखना जरूरी है। इसी तरह से देखिए मेधा पाटकर, जो बहुत लंबा संघर्ष जिन्होंने पूरी ईमानदारी के साथ चलाया, पर्यावरण को जो बड़े पैमाने पर बड़े बांध जो नुकसान पहुंचा रहे थे, नर्मदा पे जो बांध बन रहा था उसके खिलाफ एक लंबा अभियान चलाया मेधा पाटकर ने। और आज की तारीख में मेधा पाटकर और उनके 11 लोगों पर मामले दर्ज हैं, FIR दर्ज की गई है Madhya pradesh में। और हैरानी की बात यह है कि एक तरफ जुबैर निशाने पर हैं, जिन्होंने कोशिश की कि जो देश में नफरत फैलाने वाले लोग हैं उन पर नियंत्रण हो, उनको एक्सपोज किया। वहीं दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मेधा पाटकर हों या तीस्ता हों, जो देश में कोशिश कर रहे थे कि एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, कानूनी अधिकार लोगों के हैं, वंचितों के हैं, वहां पर न्याय मिले। इस तरह से अनगिनत कड़ियां जो जुड़ रही हैं वह बता रही हैं कि भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा खतरा तारी है। आइए अब आपके साथ चलते हैं कुछ आंकड़ों को टटोलने के लिए, कुछ ऐसे आंकड़े जो हमारी आपकी सबकी जिंदगी को प्रभावित करते हैं और हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि आखिर आज की तारीख में जीना इतना मुश्किल क्यों होता जा रहा है। इसकी सबसे बड़ी बानगी, सबसे बड़ा एग्जाम्पल है रसोई गैस। तमाम जगहों पे, सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पे अनगिनत फोटो आ रहे हैं, कार्टून आ रहे हैं जो बता रहे हैं कि गरीब जनता के लिए किस तरह से सिलेंडर का इस्तेमाल करना मुश्किल हो गया है। और वजह बहुत साफ है, 2017 से लेकर 2022 के बीच रसोई गैस की कीमत दुगनी हो गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, अब आप देखिए जो प्रति व्यक्ति सालाना आय है 2017-18 में एक लाख पंद्रह हजार के करीब जो थी, वह 2021 और 22 में घटकर इक्यानवे हजार हो गई है। और यह आंकड़े मेरे और आपके नहीं हैं, यह केंद्रीय सांख्यिकी व कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के हैं, यानी सरकारी आंकड़े हैं। अब आप देखिए हमारे में, यानी भारत में और हमारे पड़ोसी देश Sri lanka में बहुत सी समानताएं दिखाई दे रही हैं, खोजी भी जा रही हैं और खोजी जानी भी चाहिए, क्योंकि यही जो बुनियादी सवाल हैं, यही जो रसोई गैस है, यही जो ईंधन की कीमत है, यही जो गरीबी और महंगाई के आंकड़े हैं, यह सब Sri lanka को, Sri lanka की जनता को लंबे समय से तबाह कर रहे थे। जनता सड़कों पर थी और सरकार पूरी तरह से उसकी अनदेखी कर रही थी। मिसाल के तौर पर जो सबसे बड़ा आंकड़ा दिखाई दे रहा है, जिसे लेकर तमाम जाने माने अर्थशास्त्री लंबे समय से भारत में चिंता व्यक्त कर रहे हैं, वह है देश पर कर्जा। Sri lanka का जो सकल घरेलू उत्पाद है, उस पर जो कर्जा था वह तकरीबन 119 फीसदी था और भारत में यह कर्जा 90 फीसदी तक पहुंच चुका है। 2014 पर भारत में जो कर्जा था वह था 57 लाख करोड़ रुपए और बढ़कर वो 2022 में, यानी जब हम और आप बात कर रहे हैं, वह हो गया है करीब 140 लाख करोड़ रुपए। सिर्फ जून महीने में, अभी जो जून महीना बीता है, इसमें भारत में 1.3 करोड़ लोग बेरोजगार हुए और इस बेरोजगारी का असर गांव में ज्यादा है। इन आंकड़ों से एक बात साफ है कि भारत, भारत में जो सरकार चल रही है उसका एजेंडा नफरती एजेंडा है, उसका एजेंडा देश की जनता को बुनियादी सुख सुविधाएं पहुंचाना नहीं है। और शायद यही वजह है कि जब पड़ोसी देश Sri lanka में इतने बड़े पैमाने पर उन तमाम चुने हुए प्रतिनिधियों को जान बचाकर भागनी पड़ती है और जो तस्वीरें आपको इस समय स्क्रीन पे दिखाई दे रही हैं कि जब जनता राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री घर में घुसती है, वह जिस गुस्से में है, वह ये बताने की कोशिश कर रही है कि जनता को बहुत समय से अपनी बुनियादी सुविधाओं से महरूम कर कर कोई सरकार न चल सकती है, न चलाई जा सकती है। यह उम्मीद की जा सकती है कि पड़ोसी देश की जो खबरें हैं, जो तस्वीरें हैं, वह भारतीय लोकतंत्र और भारतीय लोकतंत्र में जो चलाने वाली ताकतें हैं उन्हें मजबूर करेंगी कि जनता के बुनियादी अधिकारों की अनदेखी लंबे समय तक वे ना करें। शुक्रिया।